कि आपके प्रति बहुत ही आभारी हूँ कि आपने दुनिया के बिशालतम लोगतंत के मंदिर में मुझे अपना विचार रखने का मौका दिया है मैं आपके प्रति बहुत ही आभारी हूँ और आज इस आदलिये सदन में उन तमाम मानिये सदुस्यों के प्रति आभार प्रकट करता हूँ उनका अभिदनन करता हूँ स्वागत करता हूँ बधाय देता हूँ जो आज इस महान सदन में अपने प्रेशेत्रों से जीत काए हैं मानिए स्वापती जी मैं अपने नेता मानिए अखलेश यादो जी के प्रति आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने एक ऐसी सीट जो अजोध्या में है प्रभू स्री राम मर्जादा पुशुत्रम राम की धर्ति पह है जिस सीट के लिए चोवन फैलावाद के लिए देश और दुनिया की निगाहे लगी थी और आज मानिवर आज जब चुनाव हो गया है जब वहां की देवतुल्य मत्रदाताओं ने मुझे चुनाव जिता कर भेजा है है तो आज केवल हिंदूस्तान में ही नहीं सारी दुनिया में ही चर्चा है मानिवर में देवतुल्य मत्रदाताओं को आभापरकर्ट करता हूं रभू स्री राम के प्रती अपनी आस्थावा भार प्रकर करता हूँ और मैंने महामहिम राष्ट पती जी के अभवास्टर को सुना और देखा मन्वर ये 39 प्रिष्ट का है लेकिन मुझे खेद है कि महामहिम राष्ट पती जी का नाम यहां होना चाहिए था जहां संसत के समझ भारत की राष्ट पत का अभिवास्टर ये दुनिया के में किस तरह के मेंसर जाएगा हमारे देश में कौन से राष्ट पती है उनका क्या नाम है इसको मन्वर होना चाहिए था मन्वर मुझे बड़ा ही आश्चर हुआ जब ये 31 पेश के विभास्टर में कहीं पर भी अज़ध्या का नाम नहीं है मर्जादा प्रुशूत्म राम की धर्ती का नाम नहीं है जहां से मर्जादा केवल अज़ध्या में ही नहीं सारे देश में मर्जादा अंपित हुई है उसका कहीं चित्तर नहीं है मानुवर मुझे बड़ा ही अफ्सोस हुआ कि अभी पर्षों में गया था अज़ध्या में वहां की गलियों को देखा था की चर भरा है और जहां पर हमारे देश के आधरिये प्रधानमंति जी ने छे महिने पहले एक रेलवे स्टेशन का जो अज़ध्या के नाम है उसका उद्गाटन किया था देश सो से जाला बाउंडरी वाल है धै गई है और सबसे दुखत पहलु है मनुवर सबसे दुखत पहलु है कि स्टेशन से आकर के केवल हिंदूस्तान कहीं नहीं दुनिया के ना जाने कितने लोग प्रभू राम स्रिराम के मंदिर का दर्शन क करने के लिए जाते हैं एक किलो मीटर की सड़क है इतनी गंदगी है इतनी गंदगी है कि लगता है सारी दुनिया की गंदगी अजोद्या में आ गई है अब कैसे कैसे लोग कैसे कैसे लोग दर्सन करने के लिए जाते हैं प्रभू राम के मंदिर में जाएंगे तो सारी गंद ही नहीं मनवर मैं और आगे बढ़ा तो वहां पर जलाएं जलाएं एक अजद्धा का प्रभू सिदाम के मंदिर के पास का है जलाएं महला पानी भरा है और इतना पानी भरा है और मनवर करीबों का महला है कमजोरों का महला है दलतों का महला है और पानी भरा है और सुना है उस तीस क्रोन रट होगा है लेकिन पता नहीं है यह पैसा कहा गया है और मुझे बढ़ा अफसोस कि Here a आपर एरोड्रम बन रहा है लेकिन एरोड्रम मनने में गरीबों को किसावनों को पैसा नहीं दिया गया और अपसोस की बात है कि हर साल मर्च के सर्की नेट बनता है सर्की नेट के द्वारा जमीनों का मूलिका निरहन होता है लेकिन अफसोच के साथ कहना पड़ता है हमारे उत्तर देश के हर जिलों में सरकी रेक बना है लेकिन आज साथ सार हो गया है फैदाबाद के अजुद्या के किसानों के जमीनों के लिए सरकी रेक न बनने के कारण उनकी जमीनों को पॉरियों के घाम पर बारी लोगों को बसाने कका कया दाने मर नियता के पास कितने लोग आए लेकिन हम को है कि हम मुगजात दुराएंगे हमारे नियता ने कहा था लेकिन मुखजा यह मर्जादा पुर्शोत तम्राम की धर्ति है वहां की मर्जादा को तोड़ा गया है और मिशिकान दूबे जी जिए भन्यबाद वहां की मर्जादा को तोड़ा गया है यह जसे झाल को तोड़ा है